हलो एंड वैलकम टू माई यूट्यूब चैनल वन्स अगैन जैसे के मैंने आपको कल बताया था गोल्ड सिल्वर अभी भी फॉजटिव ही हैं मार्केट ने कल 1332 डॉलर का हाई बनाया लेकिन मार्केट सस्टेन नहीं किया और उसके बाद मार्केट तक रीवन 1325 डॉलर तक आ आज का जो गोल्ड का रेजिस्टेंस रहेगा गोल्ड का रेजिस्टेंस आज रहेगा 1334 का सपोर्ट रहेगा आज का 1325 डॉलर तो सपोर्ट वूड भी 13,18 अड्रेंड इसका अभी फॉजटिव ही है तो ध्यान रखेगा कि ज्यादा इसमें सेलिंग ना करें जब तक कि मार यह बाइन डिप से र्यादा बेटर रहेगा सेलिंग अभी अवॉइट करें जब तक कि मार्केट 1318 डॉलर तक सस्टेन कर रहा है चलिए सिल्वर के लेवल देख लेते हैं कि सिल्वर कल 16 डॉलर तक गई थी लेकिन सोला डॉलर को क्रॉस नहीं कर पाई हो मार्केट ऑल्मोस 1585 पर चल रही है 1588 इसका रेस्टेंस जैसे मैं आपको काफी दिनों से पता रहा हूं सिल्वर का रेस्टेंस 165 का है जब तक यह क्रॉस नहीं करेगा मार्केट में फरिश्ट नहीं क्रॉस करता है तो मार्केट में फ्रेश देजी नहीं है 15-15 ब्रेक नहीं करता है तो मार्केट में फ्रेश मंदी नहीं है तो अभी मार्केट वापिस है जन्वरी की तरह हो गया है बहुत ही एक टाइट रेंज में चल रहा है मार्केट इस टेडिंग इन वाई लेवल राइट नाव कर मैंने आपको क्रूड ओल का एक सपोर्ट बताया था 56 डॉलर 70 का मार्केट ने वह तोड़ा तो आल्मोस 55 डॉलर आ गया है यूजली अगर नॉर्मल ड्रॉप होता तो मैं कहता कि हमारा सपोर्ट तोड़के मार्केट नीचे आए पर यह सपोर्ट की व कल प्रेसिडेंट ट्रॉम्प ने कहा था कि कुरूड ओल के प्राइस बहुत ज्याता है और ओपैक को कुरूड ओल के प्राइस नीचे करने चाहिए उस टूइट के बाद ही मार्केट में बहुत बड़ा डॉप आया और तकरीपन 55 डॉलर तक आ गया है 56 जरूर उसका सपोर अच के रहेगा 56 का सपोर्ट रहेगा आच का 54 जरूर तरगा ड्रेंट इसका अभी वीख ही है कुरूड ओल ट्रेंड इस वीक करने राइट नाओ तो अवाइट बाइंग एंड सेल उन राइस वुट बीड आइडिया लेट्स टेक अलुक इन एक एंसे लेट एंसे लेट ए रहेगा सपस्यर टृट रहेगा गएंड ड़न आच नाहन उ Councillor गोल्सकर रहेगा थाइड इंसी छंप आज सिल्वर के लेवल्स चेंज भी हो सकते हैं विकाज आइन आर भी चेंज होता रहता है और आइन आर को पांच बजी के बाद कैसे देखते हैं मैं इसका वीडियो जल्दी डालूँगा तो अगर आपने मेरे चैनल सब्क्राइब नहीं किया है तो अभी करें और बैल आइकन को क आइक केर बाबाए